जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं सभी अच्छे होंगे। साथियों आज हम बात करने वाले हैं b.sc agriculture के बारे में। b.sc agriculture के बारे में पूरी तरीके से जानेंगे कि इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है, कहां से हमें करना चाहिए, कहां से नहीं करना चाहिए, इसको करने के बाद हमारा करियर किस तरीके से रहता है, जॉब हमें कहां पर मिलती है, गवर्नमेंट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर, हमारे पास क्या क्या ऑप्शंस होते हैं। तो पूरी डिटेल में एक एक पॉइंट में आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। आपके b.sc agriculture को लेकर जितने भी क्वेश्चन क्वेरी हैं उन सबके आंसर आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। करना क्या है, आपको वीडियो को अंत तक देखना है और यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए साथियों, बिना किसी देर के करते हैं आज की वीडियो को शुरू। साथियों वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट मैं आपसे करना चाहूंगा कि यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरीके की इंफॉर्मेशन वीडियो लाता रहता हूं। तो साथियों सबसे पहले हम बात करते हैं b.sc agriculture में इसकी फुल फॉर्म की, कि इसकी फुल फॉर्म क्या होती है। तो साथियों इसकी फुल फॉर्म होती है bachelor of science in agriculture, यानी कि b.sc एजी की जो फुल फॉर्म होती है वो क्या होती है, bachelor of science in agriculture, जो कि हमारा क्या है, ये हमारा ग्रेजुएट प्रोग्राम है। अब इससे आगे हम पॉइंट टू पॉइंट इसको एक्सप्लेन करेंगे। तो इसमें सबसे पहला आता है कोर्स ड्यूरेशन, यानी कि ये कितने साल का कोर्स होता है। तो साथियों जो हमारा b.sc एजी है, ये हमारी जो इसकी ड्यूरेशन है, कोर्स ड्यूरेशन, वो है हमारी 4 ईयर। कितने की है भाई हमारी? 4 ईयर, यानी कि 4 साल का हमारा ये डिग्री कोर्स है, जो कि किसके अंतर्गत आता है भाई, हमारा अंडर ग्रेजुएट डिग्री कोर्स है। क्लियर है आपको? चलिए इससे आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है आपका इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, जो सबसे महत्वपूर्ण। बच्चों को यहाँ पर कंफ्यूजन होता है कि हमारे लिए हम इसको कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की यदि हम बात करते हैं तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आपने किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से अपना क्या किया हुआ हो, 12th पास हो। आप क्या हो, 12th पास हो। और 12th में आपके पास क्या होना चाहिए, या तो आपके पास पीसीबी हो यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, या फिर आपके पास क्या हो, पीसीएम यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, या फिर आपने क्या किया हो, 12th अपना एग्रीकल्चर से किया हुआ हो। 12th आप एग्रीकल्चर से भी यदि किए हुए हैं तो भी आप b.sc agriculture कर सकते हैं। यानी कि यदि आपने 12th इन तीनों में से किसी भी स्ट्रीम से किया है तो आप b.sc agriculture के लिए एलिजिबल हैं। अब बात आती है, बच्चे, बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं कि सर इसके लिए क्या परसेंटेज का भी क्राइटेरिया है? जी बिल्कुल, इसके लिए परसेंटेज का क्राइटेरिया है। इसमें आपकी जो परसेंटेज होनी चाहिए, मिनिमम परसेंटेज आपकी 45% होना अनिवार्य है, यानी कि 45% आपका होना अनिवार्य है। यदि आपकी कोई कैटेगरी लगती है SC ST या कुछ और आपको कोई कोटा मिलता है तो उसमें फिर आपको जो भी गवर्नमेंट्स के या यूनिवर्सिटी के नॉर्म है उसके अकॉर्डिंग आपको फिर छूट मिल जाती है। तो ये है इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। यदि आपको b.sc में एडमिशन लेना है तो ये क्राइटेरिया आपको फुलफिल करना होगा। क्लियर है आपको? नेक्स्ट, अब आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारा कि इसका सिलेबस, कि इसमें क्या पढ़ाया जाता है। तो साथियों इसके नाम से पता चल रहा है b.sc agriculture. तो इसमें जो b.sc agriculture में जो मेन जो पार्ट है वो किसका है, फिजिक्स का, केमिस्ट्री का और बायोलॉजी का। और इसमें जो एग्रीकल्चर के बारे में पढ़ाया जाता है, यानी कि जो हमारी खेती है उसके बारे में सब सारी चीज़ें बताई जाती है कि फर्टिलाइज़र कैसे बनते हैं और किस में कीटनाशक दवाई को यूज़ करने से क्या हमारी पैदावार बढ़ सकती है, घट सकती है, ये सब सारी चीज़ें इसमें सिखाई जाती हैं। तो इसका जो सिलेबस है ये सिलेबस रहता है। और जो हमारा एक कोर्स है सेमेस्टर मोड का कोर्स है, इसमें हमारा 4 साल का कोर्स है। तो कितने सेमेस्टर होंगे, 8 सेमेस्टर में इसकी पढ़ाई हमारी कराई जाती है। इसमें हमारे जो 8 सेमेस्टर में आपके हमारे प्रैक्टिकल भी होते हैं और हमारा थ्योरेटिकल पार्ट भी इंक्लूड है। तो क्लियर है आपका। तो ये होगी सिलेबस की बात। अब बात करते हैं जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कैरियर आफ्टर b.sc agriculture. क्या कैरियर आफ्टर b.sc agriculture, इसको करने के बाद में हमारा कैरियर किस तरीके से रहता है। लेकिन उससे पहले भी हम बात कर लेते हैं, बच्चे का बात आती है कि सर हमारा इसका एडमिशन का प्रोसेस क्या रहता है, इसमें यदि हमें एडमिशन लेना है तो हम किस तरीके से एडमिशन ले सकते हैं। तो साथियों b.sc agriculture के लिए जो हमारी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है या सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है या स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, तो उसमें इसमें मेरिट के बेस पर भी एडमिशन होता है और एंट्रेंस एग्जाम भी इसके लिए कराया जाता है। मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज जो है इसमें मेरिट के बेस पर एडमिशन लेती हैं। जैसे हम यदि स्टेट गवर्नमेंट में बात करें तो जैसे हमारा एनसीआर में जो लगता है CCS University लगती है, तो CCS University में जो एडमिशन कराए जाते हैं वो मेरिट के बेस पर कराए जाते हैं। तो यदि आपको किसी भी कोर्स में या b.sc agriculture में एडमिशन लेना है तो हर साल सक्षम एजुकेशन फाउंडेशन जो कि अपना गवर्नमेंट से स्कॉलरशिप मिलती है वो अलग मिलती है, और Saksham education and charitable trust की तरफ से जो स्कॉलरशिप मिलती है वो अलग मिलती है। तो उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से आप अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, किसी भी टाइप का कोई चार्ज नहीं है। तो यदि आप भी b.sc agriculture करना चाहते हैं तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि एक बार वहां पर जाकर आप अपना रजिस्ट्रेशन अवश्य कराइए। तो ये थी एडमिशन की बात कि जो हमारा CCS University में मेरिट के बेस पर एडमिशन होते हैं या जो और काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं तो उसमें डायरेक्ट भी एडमिशन हो जाता है। जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, उनमें ज़्यादातर आपका एडमिशन जो होता है वो मेरिट के बेस पर कराया जाता है। अब बात करते हैं कैरियर आफ्टर b.sc एजी, यानी कि इसको करने के बाद कैरियर किस तरीके से हमारा रहता है। तो साथियों जब आप b.sc agriculture कर लेते हैं तो इसको करने के बाद में आप पहला ऑप्शन हमारे पास क्या होता है कि हम क्या कर सकते हैं भाई, एमएससी कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, एमएससी कर सकते हैं, यानी कि मास्टर डिग्री कर सकते हैं। किसमें, एमएससी एजी, यानी कि एग्रीकल्चर में एमएससी कर सकते हैं। जब आपका एमएससी एग्रीकल्चर से आपका हो जाएगा फिर आप उसके बाद पीएचडी भी कर सकते हैं, या आप उसके बाद में नेट का एग्जाम देके एज असिस्टेंट प्रोफेसर भी वर्क कर सकते हैं। तो पहला ऑप्शन आपके पास क्या है कि आप b.sc एजी करने के बाद में एमएससी एजी कर सकते हैं।
इसके बाद में यदि आपको b.sc के बाद जॉब करनी है तो उसके लिए भी आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। सबसे पहला है आपका रिसर्च ऑफिसर, यानी कि आप नई नई चीज़ें किस तरीके के आज की डेट में पौधे या जो भी खेती में नई नई रिसर्च आप कर सकते हैं, यानी क्या बन सकते हैं आप, रिसर्च ऑफिसर बन सकते हैं। क्लियर है आपको। नेक्स्ट है अभी आपका इसमें, इसके बाद में आप क्या बन सकते हैं भाई, एग्रीकल्चर ऑफिसर बन सकते हैं। जो गवर्नमेंट की वैकेंसी निकलती है उसकी मैं अभी बात कर रहा हूँ। तो गवर्नमेंट में क्या बन सकते हैं भाई, जो एग्रीकल्चर ऑफिसर हैं वो बन सकते हैं। नेक्स्ट है आप क्या बन सकते हैं, as a agriculture loan officer बन सकते हैं। क्या बन सकते हैं भाई, एग्रीकल्चर लोन ऑफिसर बन सकते हैं, जो उसमें बैंक में अलग से वैकेंसीज आती हैं और उनको जो फिल कर सकते हैं वो कौन कर सकते हैं, जिन्होंने b.sc agriculture से की हुई है या फिर एमएससी की हुई है एग्रीकल्चर से, उन वैकेंसीज को सिर्फ और सिर्फ वही फिल कर सकते हैं। तो इसके बाद में ये तो हो गए हमारे गवर्नमेंट के ऑप्शन। और भी बहुत सारे गवर्नमेंट के ऑप्शंस होते हैं। जितनी भी गवर्नमेंट की कंपनीज हैं जो क्या बनाती हैं, कीटनाशक दवाई बनाती हैं, जो भी चीज़ें बनाती हैं एग्रीकल्चर के लिए, यानी कि खेती के लिए जितनी भी गवर्नमेंट की जो कंपनीज हैं या गवर्नमेंट प्रोडक्ट बनाती है, तो उसमें भी आपकी बहुत सारी वैकेंसीज निकलती हैं और उनको कौन फिल कर सकता है, सिर्फ और सिर्फ जिन्होंने b.sc agriculture से किया हुआ है। अब यदि हम प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो प्राइवेट सेक्टर में भी स्कोप बहुत अच्छा खासा है। प्राइवेट में स्कोप बहुत अच्छा है। जैसे हम प्राइवेट में बात करें, चाहे वो आपका शुगर मिल है या फिर आपका जो जितनी भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड प्रोडक्ट बन रहे हैं, फर्टिलाइजर बन रहे हैं, जो भी चीज़ें बन रही हैं, तो उन सब में मैक्सिमम जो लोग काम करते हैं वो b.sc agriculture वाले करते हैं, या जिन्होंने b.sc बायोलॉजी से की हुई है, बायोटेक से की हुई है, तो वो काम करते हैं। लेकिन प्रायोरिटी वहाँ पर जो दी जाती है वो किसको दी जाती है, जिन्होंने b.sc agriculture से की हुई है। तो कैरियर काफ़ी अच्छा है, ऐसा नहीं है वैकेंसीज बहुत ज़्यादा आती हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में भी कैरियर काफ़ी अच्छा है, गवर्नमेंट की जो वैकेंसीज हैं बहुत ज़्यादा आती हैं, सैलरी पैकेज भी बहुत अच्छा इसमें रहता है। तो ये है इसका जो आपका इसमें कैरियर। अब यदि हम बात करें इसमें कि बेस्ट कॉलेज और यूनिवर्सिटी की, तो साथियों यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि कोशिश ये करें कि आप अपना b.sc agriculture state government university या सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से ही करें, यदि आपके पास ऑप्शन है। यदि फिर आपको ऑप्शन नहीं मिल पाता है, आपका स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी या सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में नहीं हो पाता है, फिर तब आप जाइए प्राइवेट यूनिवर्सिटी की तरफ। तो आप सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी जो है वो बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो आपका b.sc agriculture कराती हैं, तो आप कोशिश करिएगा वहीं से करें। प्राइवेट में बहुत सारी अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ हैं जो क्या कराती हैं, b.sc agriculture कराती हैं, तो वहां से भी आप कर सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है किसी भी तरह का। लेकिन हाँ, प्रायोरिटी आप दीजिएगा जो आपका सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है या आपकी स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। तो साथियों ऑलमोस्ट मैंने सब सारी चीज़ें आपको बता दी हैं b.sc agriculture से रिलेटेड। यदि अभी भी आपको कोई और क्वेश्चन रह गया है b.sc agriculture को लेकर या फिर आपका किसी और कोर्स को लेकर, तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। एक क्वेश्चन और पूछते हैं बच्चे कि इसको करने के लिए फीस कितनी लगती है। तो साथियों यदि हम फीस की बात करें तो फीस इसमें अलग अलग यूनिवर्सिटी और कॉलेज के ऊपर डिपेंड करती है। यदि हम मिनिमम फीस की बात करें तो मिनिमम फीस इसकी वही 30,000 रुपये पर ईयर से लेकर मैं यदि प्राइवेट यूनिवर्सिटी या प्राइवेट कॉलेजों की या सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में कुछ कॉलेजों की मैं बात कर रहा हूँ, तो इसकी जो मिनिमम फीस है वो आपकी 25 से 30 हज़ार रुपये से लेकर और 60-70 हज़ार रुपये तक रहती है पर ईयर की फीस। इससे ज़्यादा फीस इसकी नहीं होती है। जो आपकी प्राइवेट यूनिवर्सिटी है या यदि एक अपने आप में ब्रांड है तो वहाँ पर जो फिर फीस होती है वो लगभग 1 लाख रुपए के आसपास होती है, इससे ज़्यादा फीस नहीं होती है। तो साथियों ऑलमोस्ट मैंने सब सारी चीज़ें आपको क्लियर कर दी हैं। आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके एक बार जरूर बताइएगा। तो चलिए साथियों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई अपडेट के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।